तो आइए बात करते हैं potential energy की। ऐसी energy जो किसी ऑब्जेक्ट की पोजीशन पे डिपेंड करती है उसको हम बोलते हैं potential energy. और आप देखिए यहां हम बात करेंगे ग्रेविटेशनल potential energy की। आप यहां देख सकते हैं डायग्राम में कि अगर आप इसको ग्राउंड माने और ग्राउंड से सपोज कीजिए एच हाइट ऊपर आपने एक ऑब्जेक्ट होल्ड करके रखा है जिसका मास है m, तो आप ये जानते हैं नाइन्थ क्लास में आपने पढ़ा था कि उस ऑब्जेक्ट के पास कह लीजिए ग्रेविटेशनल potential energy या बोल लीजिए सिंपली potential energy जो होगी उसका फॉर्मूला होगा m into G into H. M उस ऑब्जेक्ट का मास है, g acceleration due to gravity है और h का मतलब है जमीन से आपने किस पोजीशन पर, किस हाइट पर उस ऑब्जेक्ट को रखा हुआ है। आप एक चीज देखिएगा, अगर आप उस ऑब्जेक्ट को थोड़ा सा नीचे ले आएंगे तो h कम हो जाएगा, तो उसकी potential energy भी कम हो जाएगी, और अगर आप उस ऑब्जेक्ट को थोड़ा सा ऊपर लेकर के चले जाएंगे तो h बढ़ जाएगा, इसीलिए उसकी potential energy भी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो आपने ये देखा कि ये जो potential energy है mgh, ये सच में इस चीज पर डिपेंड करती है कि आपके ऑब्जेक्ट की लोकेशन या आपके ऑब्जेक्ट की पोजीशन ग्राउंड से ऊपर कहां है। तो अगर वो पोजीशन चेंज होती रहेगी तो ये energy भी क्या होती रहेगी, चेंज होती रहेगी। इसीलिए हमने कहा था कि potential energy किस पर डिपेंड करती है, पोजीशन ऑफ द ऑब्जेक्ट पर डिपेंड करती है। और इसीलिए आप ऐसा समझ सकते हैं, अपनी समझ के लिए आप ऐसा बोल सकते हैं कि पोजीशन पे क्योंकि ये energy डिपेंड करती है इसीलिए इसका नाम रखा गया है potential energy. अब इस potential energy का ये जो फॉर्मूला है mgh, हम ये डिराइव करते हैं कि ये आया कैसे। तो सपोज कीजिए कि ये ग्राउंड है और इस ग्राउंड पर बिल्कुल ऐसा ही ऑब्जेक्ट, जैसे कि ये ऑब्जेक्ट m मास का है, तो मान लीजिए ये भी ऑब्जेक्ट m मास का है और ये m मास का ऑब्जेक्ट अभी ग्राउंड पर रखा गया है और इस ऑब्जेक्ट को उठा करके आप मान लीजिए जमीन से ऊंचाई पर h ऊंचाई पर लेकर के जाना चाहते हैं, तो जितना भी work आप करेंगे इस ऑब्जेक्ट को h हाइट तक उठाने के लिए, वो work आपकी energy कम करेगा और वही energy आप उस ऑब्जेक्ट के अंदर स्टोर करवा देंगे और उसी energy को बोला जाएगा उस ऑब्जेक्ट के अंदर की potential energy. तो आइए देखते हैं हम कि हमें work कितना करना पड़ेगा।
तो आप ऐसा इमेजिन कीजिए कि ग्राउंड पर ये ऑब्जेक्ट रखा हुआ है और आप इस ऑब्जेक्ट को एम मास के ऑब्जेक्ट को धीरे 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 ऊपर उठा रहे हैं और यहाँ तक आप इस ऑब्जेक्ट को उठा लाए तो टोटल हाइट आपने ग्राउंड से ऊपर कितनी ट्रेवल कर ली? एच ट्रेवल कर ली। अब इस प्रोसेस में आपको ग्रेविटी के फोर्स के अगेंस्ट क्या करना पड़ेगा? work करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि इस ऑब्जेक्ट का अगर मास एम है तो आप जानते हैं कि इसका वेट जो होगा mg होगा, और वेट आप जानते हैं कि अर्थ किसी मास को कितना ग्रेविटेशनल फोर्स लगा करके अपने सेंटर की तरफ खींचती है, उसी को हम वेट बोलते हैं। तो वेट को आप चाहें तो वेट बोल लें या फिर आप चाहें तो फोर्स भी इसको आप बोल सकते हैं, क्योंकि ये न्यूटन में रहेगा। तो अर्थ इस ऑब्जेक्ट को खींचना चाहती है नीचे, लेकिन हम इस ऑब्जेक्ट को कहाँ ले जाना चाहते हैं? ग्रेविटेशनल फोर्सेस के अगेंस्ट, यानी कि ऊपर की तरफ। तो नेचुरली आपको क्या करना पड़ेगा? ग्रेविटी के फोर्स के अगेंस्ट जोर लगाना पड़ेगा, work करना पड़ेगा। तो वो जो work आप करेंगे उसका जो एक्सप्रेशन है वो हम अब निकालने जा रहे हैं। तो सबसे पहले आप ये चीज देखिएगा कि जो आप फोर्स लगाएँगे ऑब्जेक्ट को ऊपर खींचने के लिए, वो मैंने लिखा है एग्जैक्टली उसके वेट के बराबर होगा। यानी कि अगर उसका वेट नीचे की तरफ mg है तो आपको ऊपर की तरफ कितना फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा? mg फोर्स ही अप्लाई करना पड़ेगा, ताकि उस ऑब्जेक्ट को आप अगेंस्ट द ग्रेविटेशनल फोर्सेस ऊपर की तरफ ले जा सकें। ऐसा क्यों? देखो, आप इस चीज को थोड़ा सा यूँ समझिए कि मान लीजिए नीचे की तरफ फोर्स लग रहा है mg, तो अगर आप ऊपर की तरफ mg से कम फोर्स लगाएँगे तो क्या ऑब्जेक्ट ऊपर की तरफ चलेगा? नहीं चलेगा। क्यों? क्योंकि ऊपर कम फोर्स है, नीचे ज्यादा फोर्स है, इसीलिए ऑब्जेक्ट ऊपर नहीं चलेगा। तो इतनी बात तो आपको समझ में आ गई होगी कि ऊपर की तरफ जो आपको फोर्स लगाना पड़ेगा वो mg से कम तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए, या तो होना चाहिए उसके बराबर या होना चाहिए उससे ज्यादा। बल्कि अभी तक तो आप यही समझेंगे कि अगर हमने ऑब्जेक्ट को ऊपर की तरफ लेके जाना है तो हमें mg से ज्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा। तो मान लीजिए शुरुआत में आपने क्या किया, ऊपर की तरफ mg से थोड़ा सा ज्यादा फोर्स लगा दिया, यानी कि मान लीजिए अगर mg की वैल्यू है 100 तो आपने ऊपर की तरफ 101 न्यूटन फोर्स लगा दिया। तो अब तो आप समझ गए होंगे कि नीचे फोर्स है mg और ऊपर की तरफ फोर्स है mg से थोड़ा सा ज्यादा। तो क्योंकि नेट फोर्स ऊपर की तरफ है इसीलिए आपका ऑब्जेक्ट भी कहां चल पड़ेगा, ऊपर की तरफ चल पड़ेगा। ये बात आपको समझ में आ गई, क्योंकि नेट फोर्स ऊपर है तो ऑब्जेक्ट धीरे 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 वन न्यूटन नेट फोर्स से कहां चल पड़ेगा, ऊपर। क्योंकि मैंने माना था कि नीचे की तरफ मान लीजिए अगर 100 न्यूटन लग रहा है तो ऊपर की तरफ आपने कितना लगा दिया, 101। तो उस एक न्यूटन नेट फोर्स की वजह से ऑब्जेक्ट अब कहां चल पड़ा, धीरे धीरे ऊपर चल पड़ा। तो आप क्या कीजिए, जैसे ही ऑब्जेक्ट थोड़ा सा ऊपर की तरफ चलना शुरू कर दे तो ऊपर की तरफ लगाया गया फोर्स तो आप ही के हाथ में है, बढ़ाना भी और घटाना भी, क्योंकि आप उस फोर्स को लगा रहे हैं। तो जैसे ही ऑब्जेक्ट ऊपर की तरफ चल पड़े, मान लीजिए आपने फो, वो फोर्स 101 न्यूटन से घटा करके 100 न्यूटन कर दिया, तो अब क्या स्थिति है, अब पोजीशन ये है कि नीचे की तरफ भी 100 न्यूटन फोर्स लग रहा था और ऊपर की तरफ जो शुरू में 101 लग रहा था उसको आपने घटा करके कितना कर दिया है, 100 न्यूटन कर दिया है। और अगर अब आपसे पूछा जाए कि इस ऑब्जेक्ट पर नेट फोर्स कितना लग रहा है, तो आप कहेंगे कि नीचे 100 लग रहा है, ऊपर 100 लग रहा है, तो नेट फोर्स इस ऑब्जेक्ट पर कितना लग रहा है, जीरो। और आप जानते हैं कि नेट फोर्स अगर किसी ऑब्जेक्ट पर जीरो लग रहा है तो न्यूटन ने क्या कहा था कि अगर किसी ऑब्जेक्ट पर बाहर से कोई फोर्स नहीं लग रहा है, यानी कि नेट फोर्स जीरो लग रहा है, तो अगर वो ऑब्जेक्ट रेस्ट में है तो वो रेस्ट में ही रहेगा, और अगर वो ऑब्जेक्ट किसी वेलोसिटी के साथ चल रहा है तो उसी वेलोसिटी के साथ उसी डायरेक्शन के अंदर चलता रहेगा। तो अब आप एक चीज देखिएगा, हमने ऊपर की तरफ ज्यादा फोर्स शुरू में इसीलिए लगाया था ताकि एक बार इस ऑब्जेक्ट की मोशन ऊपर की तरफ शुरू हो जाए। तो जब ये ऑब्जेक्ट ऊपर की तरफ चलने लग गया, ऊपर की डायरेक्शन में चलने लग गया, तो क्योंकि आपने बाद में नेट फोर्स को जीरो कर दिया, तो अब आप एक चीज देखिए, अब आप ये कहेंगे कि ऊपर की तरफ चलते हुए ऑब्जेक्ट पर नेट फोर्स कितना लग रहा है, जीरो। तो नेचुरली क्योंकि इस ऑब्जेक्ट पर नेट फोर्स जीरो लग रहा है, इसीलिए ये ऑब्जेक्ट लगातार ऊपर की तरफ चलता रहेगा, क्योंकि अब इस पर क्योंकि नेट फोर्स जीरो लग रहा है, इसका मतलब बाहर से कोई फोर्स इसको डिस्टर्ब नहीं करेगा। और आप जानते हैं in absence of external force object क्या करता है, अपनी कंडीशन को कंटिन्यू करने की कोशिश करता है, यानी कि अगर वो रेस्ट में है तो रेस्ट में रहना चाहता है, लेकिन अगर वो ऊपर की तरफ मूव कर रहा था तो वो लगातार ऊपर की तरफ ही मूव करता रहेगा। तो इसीलिए मैंने आपसे कहा था कि जितना फोर्स नीचे लग रहा है शुरू में तो ऊपर की तरफ उससे थोड़ा सा ज्यादा फोर्स लगा दें, लेकिन जैसे ही ऑब्जेक्ट एक बार ऊपर की तरफ चलना शुरू कर दे तो ऊपर की तरफ फोर्स को कम करके नीचे वाले फोर्स के बराबर पुट कर दें, नेट फोर्स को जीरो पुट कर दें।
और अगर नेट फोर्स जीरो होगा तो एक्सेलरेशन जीरो हो जाएगी, और एक्सेलरेशन जीरो होगी तो इसका मतलब है कोई चेंज वेलोसिटी में नहीं होगा, यानी कि ऑब्जेक्ट ऊपर की तरफ जिस वेलोसिटी से चल रहा था उसी वेलोसिटी से वो चलता रहेगा। तो आप ये ध्यान से देखिएगा कि जितना फोर्स नीचे की तरफ लग रहा है शुरू में तो उससे हमें क्या करना पड़ेगा, ज्यादा फोर्स ऊपर की तरफ लगाना पड़ेगा, लेकिन जैसे ही ऑब्जेक्ट एक बार ऊपर की तरफ चल पड़े आप ऊपर वाले फोर्स को नीचे वाले फोर्स के एग्जैक्टली बराबर पुट कर दे ताकि नेट फोर्स जीरो हो सके और ऑब्जेक्ट अपनी स्टेट को कंटिन्यू कर सके। और वैसे भी आप देखिए ऊपर की तरफ फोर्स हमने लगाना है तो कोई भी बंदा ये नहीं चाहता कि वो ज्यादा फोर्स लगाए, वो यही चाहता है कि जितने कम से कम फोर्स में काम चल सके उतना अच्छा है। तो नेचुरली ये आप समझ गए होंगे कि एक बार उठाने के लिए तो आपको ज्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा एमजी से ज्यादा, लेकिन फिर आप उसको एमजी के बराबर पुट कर सकते हैं। तो इसीलिए आपका नेट फोर्स इस ऑब्जेक्ट पर जो काम कर रहा है वो जीरो हो जाएगा और ऑब्जेक्ट कहां चलता रहेगा, ऊपर की तरफ एक बार चलना शुरू करेगा और लगातार ऊपर की तरफ चलता रहेगा। तो आगे से ये ध्यान रखिएगा, बिल्कुल की पॉइंट है कि जितना फोर्स नीचे लग रहा है ऊपर शुरू में तो उससे थोड़ा सा ज्यादा फोर्स लगेगा, लेकिन जैसे ही एक बार मोशन शुरू हो जाएगी तो आप ऊपर वाले फोर्स को और नीचे वाले फोर्स को क्या मान सकते हैं, बराबर मान सकते हैं, ताकि नेट फोर्स जीरो हो जाए, एक्सेलरेशन जीरो हो जाए और आपकी वेलोसिटी ऊपर की तरफ क्या हो जाए, कांस्टेंट रहे। तो इसीलिए आप यहां पर देखिए कि अगर mg फोर्स नीचे की तरफ लग रहा है तो ऊपर की तरफ आपको कितना फोर्स लगाना पड़ेगा, mg फोर्स ही लगाना पड़ेगा, ताकि आप ऑब्जेक्ट को ग्रेविटी के फोर्स के अगेंस्ट उठा करके जमीन से h हाइट ऊपर एक पॉइंट पर रख सकें। तो work का जो फॉर्मूला है आप जानते हैं वो होता है force dot displacement F S cos theta. अब एक चीज आप ध्यान से देखिएगा, यहां पर, यहां पर मैं अप्लाइड फोर्स का जो है जिक्र वो करूंगा। तो आप एक चीज देखिएगा, फोर्स जो पर्सन ने इस ऑब्जेक्ट को उठाने के लिए लगाया है वो लगाया है ऊपर की तरफ, ठीक है, और डिस्प्लेसमेंट भी कहां हुई है, ऊपर की तरफ, यानी कि दोनों के डायरेक्शन सेम है। तो यहां पर कोस थीटा की जगह क्या आ जाएगा, कोस जीरो, और कोस जीरो वन होता है, ठीक है। तो आप ये देखिए फोर्स की जगह मैंने क्या लिखा है, mg। क्यों? क्योंकि जो अप्लाइड फोर्स है वो नेचुरली नीचे वाले फोर्स के बराबर हो गया है, तो इसलिए अप्लाइड फोर्स की जगह मैंने लिखा mg, और S का मतलब है कि इस ऑब्जेक्ट की यहां से लेकर के यहां तक, यानी कि ग्राउंड से लेकर के और जिस पॉइंट तक मैं इसको लेकर के जाना चाहता हूं वहां तक मैंने डिस्प्लेसमेंट कितनी करवाई है। तो नेचुरली जितनी हाइट है उतनी ही तो डिस्प्लेसमेंट हुई है, तो आप डिस्प्लेसमेंट की जगह रख सकते हैं h, कोस जीरो वन होता है, तो टोटल work आपको कितना करना पड़ा, एम जी एच। और ये तो आप जानते ही हैं कि जितना आप work करेंगे आपके शरीर में से उतनी ही energy खर्च हो जाएगी, यानी कि आपकी energy कम हो जाएगी। लेकिन energy कंजर्वेशन कहता है कि energy डिस्ट्रॉय नहीं होती, तो जो energy आपकी बॉडी से कम हुई है वो जरूर इस ऑब्जेक्ट के अंदर स्टोर हो गई होगी जब ये ऑब्जेक्ट यहाँ एच हाइट पर चला गया है। तो हम ये कहेंगे कि जितना हमने work किया है उतनी ही उस ऑब्जेक्ट की इस पॉइंट पर क्या होगी, पोजीशन के हिसाब से energy होगी, यानी कि potential energy होगी। तो हमने work किया एमजीएच, इसीलिए potential energy भी कितनी होगी, एमजीएच। आप ऐसा सोचें कि इस पत्थर को जब ग्राउंड पर पड़ा हुआ था ये पत्थर, तो मैंने उठा करके ऊपर की तरफ इसको रखा, तो मेरे शरीर से मान लीजिए 10 जूल की energy कम हो गई, तो नेचुरली मेरी energy जितनी कम हुई है उतनी ही energy इसने क्या की है, गेन की है, और वही इसकी क्या कहलाएगी, potential energy. तो अगर मेरे शरीर से 10 जूल energy निकली है तो यहाँ पर इस पोजीशन पर जाने के बाद इस ऑब्जेक्ट के पास potential energy भी कितनी होगी, 10 जूल ही होगी। इसीलिए मैंने लिखा है कि work done in taking the object at h height is stored inside the object in form of the potential energy of the object. तो इसीलिए अगर आप h height ऊंचा ऑब्जेक्ट को उठाएंगे, m मास का वो ऑब्जेक्ट है, ठीक है, तो उसके अंदर potential energy कितनी स्टोर हो जाएगी, m into g into h। तो चलिए अब बात करते हैं conservation of energy की। आप जानते हैं हमने दो तरह की जो energy है उनके बारे में पढ़ा है, काइनेटिक energy और potential energy. अगर दोनों एनर्जीज को हम जोड़ दें तो वो जो टोटल energy आती है उसको बोला जाता है ऑब्जेक्ट की मैकेनिकल energy. यानी कि एक ऑब्जेक्ट है, आपने उस ऑब्जेक्ट की काइनेटिक energy निकाल ली और potential energy भी निकाल ली, और अगर आप उन दोनों एनर्जीज को जोड़ देते हो, यानी कि टोटल energy आप देखना चाहते हैं अगर उस ऑब्जेक्ट की, तो उस टोटल energy का जो नाम है वो होता है मैकेनिकल energy. तो इसीलिए यहां पर लिखा गया है कि mechanical energy is equal to kinetic energy plus potential energy. अब conservation of energy का मतलब यह है कि जो ऑब्जेक्ट है उसकी जो टोटल मैकेनिकल energy होती है वो हमेशा कांस्टेंट रहती है, कंजर्व्ड रहती है, एक जैसी रहती है, वो कभी भी चेंज नहीं करती।
हाँ, ऐसा हो सकता है कि अगर उस ऑब्जेक्ट की potential energy घट रही है तो आप ये देखेंगे कि उसकी काइनेटिक energy बढ़ रही होगी। यानी कि इन दोनों एनर्जीज के अंदर एक ऐसा रिलेशन है कि अगर एक घटेगी तो दूसरी बढ़ जाएगी और अगर ये वाली घटेगी तो ये बढ़नी शुरू हो जाएगी। ये दोनों तरह की energy तो घट या बढ़ सकती हैं, इनमें तो चेंज हो सकता है, लेकिन जो टोटल मैकेनिकल energy होगी ऑब्जेक्ट की उसके अंदर कोई भी चेंज नहीं होगा। तो आप ऐसा बोल सकते हैं कि energy न तो बनाई जा सकती है, ना ही energy को डिस्ट्रॉय किया जा सकता है। हाँ, ये जरूर है कि उसको एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म के अंदर कन्वर्ट जरूर किया जा सकता है। मेरा मतलब कहने का ये है कि अगर आप किसी भी टोटल, सॉरी, किसी भी ऑब्जेक्ट की टोटल मैकेनिकल energy की बात करेंगे तो वो टोटल मैकेनिकल energy आपको हमेशा एक जैसी ही मिलेगी, भले ही उस ऑब्जेक्ट की काइनेटिक और पोटेंशियल एनर्जीज चेंज होती रहें। तो अगर आप ये कहेंगे कि जी मैकेनिकल energy जो है वो कंजर्व रहती है, इसका मतलब क्या है कि ना तो आप energy बना सकते हैं, ना ही आप energy डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। हाँ, एक फॉर्म से energy को आप दूसरी फॉर्म के अंदर क्या कर सकते हैं, कन्वर्ट जरूर कर सकते हैं। तो जो आपकी टोटल मैकेनिकल energy है ऑब्जेक्ट की, जिसके बारे में हम ये बोल रहे हैं कि वो हमेशा कांस्टेंट रहती है, उसको हम प्रूव करते हैं अब मैथमेटिकली इस सिनेरियो के साथ। देखिए यहां पर हो क्या रहा है, मान लो ये जो आपको लाइन नजर आ रही है ये है ग्राउंड, और इस ग्राउंड से सपोज कीजिए एच हाइट ऊपर एक पॉइंट है ए, और इस ए पॉइंट पर आपने एक मास पकड़ के रखा है, एम मास है वो मान लीजिए। तो बेसिकली अभी आप बी और सी जो पॉइंट्स आपको दिखाई दे रहे हैं उनको इग्नोर कर दीजिए, सिंपली एक बात मान के चलिए कि ग्राउंड से एच हाइट ऊपर एक पॉइंट ए है और उस ए पॉइंट पर आप एम मास का कोई ऑब्जेक्ट होल्ड करके रखे हुए हैं। अगर आप इसको इमेजिन करना चाहें तो यूं इमेजिन कीजिए कि मान लीजिए आप ग्राउंड पर खड़े हैं और ग्राउंड से ऊपर आपके हाथ में एक बॉल आपने जो है एच हाइट पर पकड़ी हुई है। तो क्योंकि आपने वो बॉल जमीन से एच हाइट ऊंचाई पर पकड़ रखी है, तो अगर मैं आपसे पूछूं कि उसकी potential energy कितनी होगी, तो नेचुरली आप ये कहेंगे कि बॉल का मास अगर m है और अगर वो एच हाइट पर है तो potential energy उसकी कितनी हो जाएगी, एम जी एच। और क्योंकि आपने उसको पकड़ के रखा है, उस बॉल का कोई मोशन नहीं है, उस बॉल की कोई वेलोसिटी नहीं है, इसीलिए उसकी काइनेटिक energy, जिसका फॉर्मूला होता है हाफ एम वी स्क्वायर, तो जब वेलोसिटी ही जीरो है तो काइनेटिक energy भी कितनी होगी, जीरो। तो उसकी बॉल की जो टोटल मैकेनिकल energy है पॉइंट ए पर, वो कितनी हो जाएगी, M G H plus zero, यानी कि एम जी एच। ये बात आपको समझ में आ गई होगी। एक बार फिर से मैं बता दूं, पॉइंट ए पर एक एम मास का ऑब्जेक्ट हम होल्ड करके जमीन से एच हाइट के ऊपर रखे हुए हैं, उसकी potential energy हमने फॉर्मूला लगा करके निकाल ली, उसकी काइनेटिक energy हमने फॉर्मूला लगा करके निकाल ली, तो जो टोटल दोनों का बनता है वो बनेगा मैकेनिकल energy. तो इसीलिए at point A total mechanical energy of the object comes out to be M into G into H. ये बात आपको समझ में आ गई। फिर अगर आप उस ऑब्जेक्ट को छोड़ दें तो इतना तो आप भी समझ रहे हैं कि वो ऑब्जेक्ट धीरे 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 नीचे की तरफ आएगा और कभी ना कभी वो पॉइंट बी पर भी होगा और फिर वो बी पॉइंट को ओवरशूट करके नीचे जाएगा, नीचे जाएगा और किसी न किसी टाइम पर वो पॉइंट सी पर भी आएगा, यानी कि एग्जैक्टली जमीन के ऊपर टकराएगा भी सही। तो यहां हम क्या करेंगे, पॉइंट बी पर और पॉइंट सी पर उस ऑब्जेक्ट की फिर से टोटल मैकेनिकल energy निकाल लेंगे। और आप ये देखिएगा कि ए पर अगर उस ऑब्जेक्ट की टोटल मैकेनिकल energy एमजीएच आती है तो बी और सी पर भी टोटल मैकेनिकल energy उसकी एमजीएच ही आएगी। और तब हम ये जाकर के बोल देंगे कि ऑब्जेक्ट की जो टोटल मैकेनिकल energy है वो पूरी की पूरी जर्नी के ड्यूरिंग कैसी रही है, एक जैसी रही है, सेम रही है, कंजर्व्ड रही है। तो अब एक बात आप देखिएगा ध्यान से, ए पॉइंट की तो बात हम कर चुके हैं। अब जैसे ही आप उसको नीचे की तरफ छोड़ देंगे एम मास के ऑब्जेक्ट को, तो नेचुरली वो नीचे की तरफ जब आएगा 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 तो पॉइंट बी तक पहुंचते पहुंचते उसकी कुछ ना कुछ तो वेलोसिटी बढ़ चुकी होगी ना। भाई यहां पर तो उसकी वेलोसिटी जीरो थी, आपने उसको जो है होल्ड करके रखा था, लेकिन पॉइंट बी तक आते आते तो उसकी वेलोसिटी क्या हो चुकी होगी, बढ़ चुकी होगी। और आप ये भी कह सकते हैं कि अगर पॉइंट बी पर कुछ ना कुछ वेलोसिटी ऑब्जेक्ट की है तो इसका मतलब है उसकी कुछ ना कुछ काइनेटिक energy जरूर होगी। तो वो काइनेटिक energy हम थोड़ा सा मैथमेटिक्स करके निकालेंगे। और दूसरी एक चीज और आप ध्यान से देखिएगा कि ऑब्जेक्ट अब नीचे की तरफ आ रहा है, यानी कि उसकी ऊंचाई जमीन से क्या होती जा रही है, कम, तो इसीलिए उसकी potential energy क्या करेगी, डिक्रीज करेगी। तो हमें क्या करना पड़ेगा, बी पर जो टोटल मैकेनिकल energy हम निकालना चाहते हैं, उसके लिए हमें potential energy भी चाहिए, काइनेटिक energy भी चाहिए। हम उन दोनों को निकालने के बाद जोड़ देंगे, तब हमारे पास टोटल क्या आएगी, मैकेनिकल energy आएगी। तो आप पहले potential energy निकालिए। देखो, अगर आपका ऑब्जेक्ट एच हाइट पर था तो potential energy आती थी mgh, लेकिन आप ये मान लीजिए कि क्योंकि मैं पॉइंट बी की बात कर रहा हूं तो पॉइंट बी जमीन से आप ये देखिए h माइनस एक्स हाइट पर है। क्यों? पहले तो हाइट h थी, लेकिन मान लीजिए ए से जब वो नीचे उतरने लगा, उतरने लगा, उतरने लगा, तो बी तक उसने मान लीजिए x डिस्टेंस ट्रेवल कर लिया। तो आप ये कह सकते हैं कि पहले वो h हाइट पर था, अब वो x नीचे आ चुका है, तो अब जमीन से उसकी हाइट बेसिकली कितनी बची, h माइनस एक्स। तो इसीलिए जो potential energy है वहां पर h की जगह सिंपली क्या आ जाएगा, h माइनस एक्स। तो potential energy का फॉर्मूला हो गया m into g into h minus x. तो B पर हम potential energy क्या कर चुके हैं, निकाल चुके हैं। अब मैं मान लेता हूं कि जो हमारा ऑब्जेक्ट चलते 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 नीचे B पर पहुंचा है, तो पॉइंट B पर मान लो उसकी वेलोसिटी बढ़कर के हो चुकी है VB। VB का मतलब है वेलोसिटी एट बी पॉइंट। तो अब मैं VB जो है वो निकालने जा रहा हूं। तो आप एक चीज ध्यान से देखिएगा, यहां से वो ऑब्जेक्ट चला था तो उसकी इनिशियल वेलोसिटी जीरो थी, लेकिन यहां जब वो ऑब्जेक्ट पहुंचा तो उसकी फाइनल वेलोसिटी बढ़ते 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 मैंने मान ली है कितनी हो चुकी है, VB। तो ये जो इक्वेशन होती है v square minus u square is equal to two A S, इसका मैं यूज करूंगा। V का मतलब होता है फाइनल वेलोसिटी, तो क्योंकि मैं A से लेकर के B तक की जर्नी में पॉइंट B को एक फाइनल पॉइंट की तरह ट्रीट कर रहा हूं, तो यहां पर जो वेलोसिटी है वो VB है, इसीलिए v स्क्वायर की जगह आ जाएगा VB का स्क्वायर। और क्योंकि इनिशियल वेलोसिटी आपकी जीरो थी, इनिशियल पॉइंट मेरे लिए कौन सा है, पॉइंट A, जहां पर आपके ऑब्जेक्ट की इनिशियल वेलोसिटी जीरो थी, तो u स्क्वायर की जगह आ जाएगा जीरो का स्क्वायर, टू की जगह टू आ गया। एक्सेलरेशन आप जानते हैं जब भी कोई ऑब्जेक्ट नीचे की तरफ आता है तो उसकी वेलोसिटी बढ़ती है, इसीलिए उसके अंदर एक्सेलरेशन होती है प्लस के जी के बराबर, यानी कि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी के बराबर। इसीलिए ए की जगह मैंने यहां क्या पुट कर दिया, जी, 9.8 वैल्यू जिसकी होती है। एस का मतलब है कि ए से लेकर के बी तक आपका ऑब्जेक्ट कितना डिस्प्लेसमेंट ट्रेवल कर चुका है, तो वो मैंने कितना माना, एक्स, तो एस की जगह यहां क्या रख देंगे, एक्स। तो आप ये देखिएगा कि VB का स्क्वायर मेरे पास आ गया टू जी एक्स।
अब आप एक बात बताइए, पॉइंट बी पर आपने माना था वेलोसिटी कितनी ऑब्जेक्ट की हो चुकी है, वीबी। तो अगर वीबी उसकी वेलोसिटी है तो काइनेटिक energy कितनी होगी, half into M into VB का स्क्वायर। तो हाफ एम तो हाफ एम है और वीबी के स्क्वायर की वैल्यू आप ऊपर से यहां पुट कर दीजिए, टू से टू चल बसेगा तो m into g into x, ये आपके पास क्या आ जाएगी, काइनेटिक energy आ जाएगी। यानी कि बी पॉइंट तक आते आते इतनी काइनेटिक energy आपके ऑब्जेक्ट की हो चुकी है। तो फिर आप देखिएगा, अगर हम मैकेनिकल energy निकालना चाहें टोटल, तो ये जो potential energy है इसके अंदर आप ये वाली काइनेटिक energy जोड़ दें और आप ये देखिएगा कि आपके पास क्या बचेगा, m into g into H. तो आप ये कह सकते हैं कि भले ही नीचे आते वक्त उसकी potential energy कम हो गई हो, लेकिन जितनी potential energy कम हुई होगी उतना ही उसकी कौन बढ़ गई होगी, काइनेटिक energy बढ़ गई होगी, ताकि मैकेनिकल energy क्या रह सके, कंजर्व रह सके। और आप देखिएगा पॉइंट ए पर भी उसके पास M G H mechanical energy थी और पॉइंट बी पर भी उसके पास क्या है, मैकेनिकल energy एम जी एच ही है। हालांकि आप देख सकते हैं कि potential energy पहले कुछ थी, अब कुछ है, काइनेटिक energy पहले कुछ थी और अब कुछ है। तो वही मैं बात आपसे बोल रहा था कि काइनेटिक energy और potential energy तो अपनी वैल्यूज चेंज कर सकती हैं, लेकिन वो कुछ इस तरह से चेंज करती हैं कि उनका जो टोटल है यानी कि मैकेनिकल energy वो चेंज नहीं होगा। जितना आपका potential energy में डिक्रीज होगा उतना ही काइनेटिक में इंक्रीज होगा, ताकि मैकेनिकल energy क्या रह सके, कांस्टेंट रह सके। तो चलिए अब हम लास्ट में एक पॉइंट की बात और कर लेते हैं कि मान लीजिए वो ऑब्जेक्ट अब नीचे गिरता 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 पॉइंट बी को जब पास कर जाएगा तो नेचुरली लास्ट में वो जस्ट ग्राउंड को हिट करेगा, कहां पर, पॉइंट सी पर। तो अगर मैं पॉइंट सी पर भी टोटल मैकेनिकल energy निकाल लूं तो आप ये देखिएगा कि क्या वो energy भी पहले दोनों पॉइंट्स की तरह से सेम आती है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं पॉइंट सी पर आपके ऑब्जेक्ट की potential energy के बारे में। तो अब आप समझ रहे होंगे कि जब आपका ऑब्जेक्ट चलते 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 बिल्कुल सी पर पहुंच ही गया तो आप ये मान लीजिए कि उसने ग्राउंड को टच कर ही लिया है, तो उसकी हाइट कितनी हो गई ग्राउंड से ऊपर, जीरो। तो अगर हाइट ही जीरो हो गई तो potential energy कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो आप ये देखिएगा, मैं इसको थोड़ा सा इस तरफ आपके, अ, लेकर के चलता हूं यहां।
हाँ, तो यहाँ हम बात करते हैं कि potential energy जो हमारे ऑब्जेक्ट की है वो कितनी हो चुकी है, जीरो हो चुकी है। क्यों? क्योंकि आपका ऑब्जेक्ट ग्राउंड के ऊपर लैंड कर ही गया है, तो बेसिकली किसी हाइट पर नहीं है वो, तो एच अगर जीरो है तो इसलिए potential energy क्या हो जाएगी, जीरो। लेकिन आप ये समझ रहे होंगे कि जब वो पॉइंट बी से नीचे और आएगा सी तक तो उसकी वेलोसिटी कुछ और बढ़ चुकी होगी। तो अब हम ये निकाल लेते हैं कि जब वो ऑब्जेक्ट जस्ट ग्राउंड को टच ही कर रहा है, जब वो बिल्कुल सी पर पहुँचा ही है, तो आपके ऑब्जेक्ट की जो वेलोसिटी है वो कितनी हो चुकी है। एक बार आप यहां ध्यान दीजिए, जब वो ऑब्जेक्ट चलता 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 नीचे जस्ट सी को मान लीजिए हिट करने ही वाला है, क्योंकि देखो ग्राउंड पर जब वो पड़ेगा तो उसकी वेलोसिटी जीरो हो ही जानी है। तो मैं तब की बात नहीं कर रहा, मैं इस चीज की बात कर रहा हूं कि ग्राउंड पर वो किस वेलोसिटी के साथ टकराएगा, क्योंकि जैसे ही वो ग्राउंड से टकराएगा तब तो उसकी वेलोसिटी कुछ ना कुछ होगी ना, तो वो वेलोसिटी हम निकालना चाहते हैं। तो उसके लिए अब हम क्या करेंगे, पॉइंट ए को मान लेंगे इनिशियल पॉइंट, और फाइनली क्योंकि आपका ऑब्जेक्ट पॉइंट सी पर पहुँचा है तो सी को हम मान लेंगे क्या, फाइनल पॉइंट। तो यहाँ पर तो उसकी वेलोसिटी कितनी होती थी, जीरो, और मान लीजिए सी पर पहुँचते पहुँचते उसकी वेलोसिटी हो चुकी है वीसी। तो फिर से हम क्या करेंगे, वही जो इक्वेशन हमने पहले यूज की थी वही इक्वेशन हम अब भी यूज करेंगे। तो ये आप देखिएगा v square minus U square is equal to two A S. तो v का मतलब है कि c पर कितनी वेलोसिटी हो चुकी है, तो मान लीजिए वो vc है, तो vc का स्क्वायर माइनस u का मतलब है कि आपकी इनिशियल वेलोसिटी कितनी थी। तो अगर आप पॉइंट ए की बात कर रहे हैं तो वहाँ पर वेलोसिटी जीरो थी, टू की जगह टू आ गया, एक्सेलरेशन फिर से आप देखिए g के बराबर आ गई। S का क्या मतलब है कि आपके ऑब्जेक्ट ने डिस्प्लेसमेंट कितना ट्रेवल कर लिया। और अब आप ये देख सकते हैं कि अगर वो A से लेकर के C आएगा तो नेचुरली उसका डिस्प्लेसमेंट कितना हो जाएगा, H हो जाएगा। और इसीलिए मैंने यहाँ पर लिखा है कि S की जगह हम H लिख सकते हैं। तो कुल मिलाकर के आप इस मैथमेटिक्स से VC का स्क्वायर जो है वो निकालने में कामयाब हो गए। और काइनेटिक energy होती है क्या, हाफ एम वेलोसिटी का स्क्वायर, तो वेलोसिटी के स्क्वायर की जगह VC स्क्वायर जब आप रखेंगे तो हाफ एम तो हाफ एम है, VC का स्क्वायर टू जी एच है, ये आप यहाँ रख सकते हैं। तो आप ये देखिए टू से टू कैंसिल हो गया, तो m into G into H, तो ये आपके पास क्या आ गई, काइनेटिक energy आ गई। अब देखो kinetic energy M G H, potential energy zero, जब आप मैकेनिकल energy निकाल लेंगे तो वो कितनी आएगी, एम जी एच आएगी। तो आप ये ध्यान से देखिएगा कि जब हमारा ऑब्जेक्ट ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा है और हमने उसकी जो डाउनवर्ड जर्नी है उसको तीन पॉइंट्स पर स्टडी किया है, तो तीनों पॉइंट्स पर ए, बी और सी पर भले ही काइनेटिक energy और potential energy अलग-अलग रही हों, चेंज हो रही हों, लेकिन तीनों पॉइंट्स पर जो काइनेटिक energy और potential energy का सम है, जिसको आप total mechanical energy of the object कह रहे हो, वो सेम है और कितनी रही है हमेशा एम जी एच ही रही है। इसीलिए आप ये कह सकते हैं कि आपकी ऑब्जेक्ट की जो टोटल मैकेनिकल energy है वो हमेशा क्या रहती है, सेम रहती है, कंजर्व्ड रहती है। एक बार फिर से आप इस चीज पर ध्यान दीजिए, मैं ये कह रहा हूं कि energy कंजर्वेशन ये बोलता है कि जो टोटल मैकेनिकल energy है ऑब्जेक्ट की वो सेम रहेगी, ना वो डिस्ट्रॉय की जा सकती है, ना उसके अंदर कुछ एडिशन यानी कि उसके अंदर कुछ क्रिएट किया जा सकता है। वो टोटल मैकेनिकल energy जितनी ऑब्जेक्ट के पास है उतनी ही रहेगी, वो चेंज नहीं होगी। हाँ, उसकी काइनेटिक energy और potential energy क्या हो सकती है, चेंज हो सकती है। इसीलिए मैं लिखा कि kinetic energy and potential energy during the downward journey are changing, but the total mechanical energy is conserved और constant, and this is called conservation of mechanical energy या फिर conservation of energy. और आप एक चीज यहां ध्यान से देखिएगा कि ये ऑब्जेक्ट, अ, जो आपका पॉइंट ए से हमने नीचे की तरफ, अ, आता हुआ, अ, इमेजिन किया था, इसके पास जो टोटल मैकेनिकल energy थी ए पर वो भी एम जी एच थी, बी पर भी एम जी एच थी, सी पर भी एम जी एच रही। वो energy इसके पास आई कहां से? नेचुरली कुछ ऐसा रहा होगा कि शुरू में ये ऑब्जेक्ट कहां रहा होगा, जमीन पर, और हम इसको उठा करके ले गए होंगे ऊपर, और कितनी हाइट उठा करके ले गए, एम जी एच। तो हमने उस प्रोसेस में इस ऑब्जेक्ट को एच हाइट ऊपर उठाने में ग्रेविटी के फोर्स के अगेंस्ट काम किया होगा। वही काम पॉइंट ए पर इसके अंदर इसकी potential energy के रूप में स्टोर हो गया होगा, और वो energy कितनी होती है, एम जी एच होती है। इसीलिए जब ये ऑब्जेक्ट आपका पॉइंट ए पर था तो आप ये देखिए इसके पास टोटल energy कितनी थी, एम जी एच थी। और जब ये ऑब्जेक्ट नीचे आ रहा था तो आप चाहे कितने भी पॉइंट्स इसकी जर्नी के ड्यूरिंग ले लें, टोटल energy इसकी तब भी क्या रहेगी, एम जी एच ही रहेगी। हालांकि इसकी काइनेटिक जो है या potential energy जो है वो क्या कर सकती है, चेंज कर सकती है। नेचुरली जब आपका ऑब्जेक्ट यहां था तो उसके पास सारी की सारी energy पोटेंशियल फॉर्म में थी, क्योंकि उसकी वेलोसिटी जीरो थी, इसलिए काइनेटिक energy उसके पास हो नहीं सकती। लेकिन जब वो ऑब्जेक्ट चलते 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 बीच में पहुंचा तो उसके पास कुछ एनर्जी काइनेटिक फॉर्म में थी और कुछ एनर्जी पोटेंशियल फॉर्म में थी, लेकिन जब वो ऑब्जेक्ट एग्जैक्टली जमीन पर उतर चुका है तो नेचुरली सारी की सारी उसकी potential energy जीरो हो गई है और वो potential energy किसमें कन्वर्ट हो चुकी है, अब काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो चुकी है। क्योंकि जब ऑब्जेक्ट नीचे गिरता है तो गिरने से जस्ट बिल्कुल थोड़ी सी देर पहले उसकी हाइट अप्रोक्सीमेटली जीरो हो चुकी होती है, लेकिन अगर उसकी हाइट जीरो हो चुकी है तो आप ये मानेंगे भी सही कि उसकी वेलोसिटी ज्यादा से ज्यादा यानी कि मैक्सिमम जो है वो हो चुकी होती है। और हम ये बोलते हैं कि उसकी सारी की सारी potential energy नीचे की तरफ आते वक्त डिक्रीज करती है और किसमें कन्वर्ट होती रहती है, काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट होती रहती है। तो ये था conservation of energy, जिसमें हमने ये देखा कि ऑब्जेक्ट की जो टोटल एनर्जी है वो किसी भी पॉइंट पर क्या रहती है, टोटल मैकेनिकल एनर्जी सेम रहती है, कंजर्व रहती है, वो चेंज नहीं करती। यही है एनर्जी कंजर्वेशन।